चम्पा_काले_अक्षर_नहीं_चिन्हती। चंपा नामक ग्वाल बाला अक्षरों का महत्व नहीं जानती है। उसके लिए ये अक्षर काले काले धब्बों के सिवाय कुछ भी नहीं है। जब लेखक कोई पुस्तक पढ़ने लगता है तो चंपा उनके पास आ जाती है और वहीं पर खड़ी होकर सुनने लगती है कि लेखक पुस्तक पढ़कर क्या कह रहा है। उसे इस बात से बहुत हैरानी होती है कि काले काले अक्षरों में से इतने सारे स्वर कैसे निकलते हैं। वह अक्षरों का महत्व नहीं समझ पाती है। यहाँ पर चंपा एक ग्वाल बाला है, यानी कि पशुओं को चराने वाली लड़की है और उसे पढ़ना लिखना बिल्कुल भी नहीं आता है। वह यह नहीं समझ पाती है कि लेखक पुस्तक को पढ़ कर के कैसे कुछ भी बोलता रहता है। वह सुंदर नामक ग्वाले की लड़की है। सुंदर पेशे से ग्वाला है। उसके पास गायें और भैंसें हैं। चंपा उन गाय भैंसों को चराने का काम करती है। वह स्वभाव से अच्छी है, चंचल है, शरारती है। कभी-कभी वह बहुत शरारत करती है और लेखक की कलम चुरा करके छिपा देती है। इससे लेखक बहुत परेशान हो जाता है और किस तरह भी अपनी कलम को ढूंढ लेता है, परंतु तब उसे पता चलता है कि उसके कागज गायब हैं। चंपा उसकी कलम के साथ-साथ उसके कागजों को भी छिपा देती है और इस तरह से अपनी हर दम की परेशानियों से उसे भयभीत रखती है, परेशान रखती है। यहाँ पर कवि सरल, सपाट और सीधी भाषा का प्रयोग करता है। चंपा लेखक को शिकायत करती है कि तुम दिन भर इन कागजों पर लिखा पढ़ी करते हो, क्या लिखना पढ़ना काफ़ी अच्छा काम है? मैं तो ऐसा नहीं समझती। इस पर लेखक को हंसी आ जाती है और चंपा की इस अबोधता पर वह भी हंस देता है। चंपा भी चुप हो जाती है, मानो उसने कुछ सही कह दिया हो। एक दिन चंपा लेखक के पास आई। लेखक ने उससे कहा कि वह भी पढ़ना लिखना सीख ले, यह उसे कठिनाई के समय काफ़ी काम देगा। तब वह गांधी बाबा का हवाला देते हुए कहती है कि गांधी बाबा को भी सबका पढ़ना लिखना बहुत पसंद था। गांधी जी भी चाहते थे कि सब लोग पढ़ना लिखना सीखें। चंपा सरल स्वाभाविक से लेखक को उत्तर देती है कि मैं तो नहीं पढ़ूंगी।
तुम तो कहते थे कि गांधी बाबा अच्छे मनुष्य हैं, फिर वे पढ़ने लिखने की बात क्यों करते हैं? अगर करते हैं तो वे अच्छे कैसे हुए? यानी कि वह पढ़ाई को अच्छा नहीं समझती है तो वह गांधी जी को भी बुरा बताने लग जाती है। मैं तो पढ़ाई लिखाई को अच्छा नहीं मानती, इसलिए मैं नहीं पढ़ूंगी। वह पढ़ने लिखने से मना कर देती है और यहाँ पर फिर कहती है कि मैं इसलिए गांधी जी को बुरा मानती हूँ क्योंकि वो पढ़ने लिखने का कहते हैं। चंपा कागज गोदने को बेकार का काम समझती है, यानी कि कुछ भी लिखा जाए यह उसे पसंद नहीं है, यानी कि वह कागज़ों को ख़राब करना बताती है और बुरा बताते हुए प्रश्न करती है कि क्या यह अच्छा काम है। यहाँ तक कि गांधी जी का नाम लेने पर भी रट लगाती है कि मैं तो नहीं पढ़ूंगी, पढ़ना लिखना मेरी नज़रों में कोई अच्छा काम नहीं है। इससे चंपा के सरल स्वभाव, भोले नटखट और आत्मीय स्वभाव पर प्रकाश हम देख सकते हैं कि किस तरह से उसे बिल्कुल भी ज्ञान नहीं है क्योंकि वह पढ़ी हुई नहीं है। लेखक चंपा को कहता है कि लिखना पढ़ना अच्छी बात है, जब तुम्हारी शादी होगी, तुम ससुराल जाओगी, तब कुछ दिन तक तो तुम्हारा पति साथ रहेगा, फिर कमाने के लिए कलकत्ता चला जाएगा। तुम जानती हो कि कलकत्ता बहुत दूर है, तब तुम ही बताओ कि तुम अपने पति को संदेश कैसे भेजोगी, उसके भेजे हुए पत्र कैसे पढ़ोगी। यहाँ पर पढ़ाई का महत्व बता रहा है, इसलिए मैं कहता हूँ कि तुम पढ़ लिख लो, पढ़ना लिखना अच्छी बात है। कविता में अभिव्यक्ति बिल्कुल सरल, सीधी और सादगीपूर्ण तरीके से की गई है, लेकिन इस पर चंपा जवाब देती है और लेखक की बातों को झूठा बताते हुए कहती है कि हाय राम, तुम कितने झूठे हो, पढ़ लिख कर भी तुम मेरे साथ छल कपट भरी बातें कर रहे हो। मैं तुम्हारी बातों में नहीं आऊँगी। तुमने विवाह का नाम लिया है तो मैं विवाह करूँगी ही नहीं। यदि मेरा विवाह हो भी गया तो मैं अपने पति को अपने पास रखूंगी और उसे कलकत्ता नहीं जाने दूंगी। कलकत्ता पर वज्र गिरे, उसका सत्यानाश हो। यहाँ पर भी वह तर्क देती है तरह तरह से। जब उसे लेखक पढ़ने लिखने के लिए समझाता है और अपने पति को संदेश भेजने का हवाला दे करके पढ़ने की प्रेरणा देता है तो यह उसकी प्रतिक्रिया होती है कि मैं तो विवाह ही नहीं करूँगी और अगर हो भी गया तो उसको जाने ही नहीं दूंगी।
यहाँ पर चंपा पढ़ाई लिखाई के लाभ के विरोध में बातें करती है कि कवि सरासर झूठ बोलता है और वह शादी नहीं करेगी, इसलिए बालम के पत्र पढ़ने और लिखने की ज़रूरत भी नहीं रहेगी और यदि शादी हो भी गई तो उसे जाने नहीं देगी। चंपा अपने पति के बारे में कल्पना करती है कि उसे अपने पास रखेगी। चंपा को कलकत्ता पर क्रोध है क्योंकि कलकत्ता जाने वाले महानगरीय चकाचौंध में खो जाते हैं। महानगरीय चकाचौंध यानी शहरों की जो वहाँ चकाचक है, भीड़ भाड़ है, उसमें खो जाते हैं और अपने घर बार को बिल्कुल भूल जाते हैं। इसलिए वह कहती है कि वज्र गिरे कलकत्ता पर, यानी कलकत्ते पर वज्र गिरे, ऐसे कहती है। और कविता में कहती है तो मैं भी अपने बालम को संग साथ रखूंगी, कलकत्ता में कभी न जाने दूंगी, कलकत्ते पर वज्र गिरे।